नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने him Gyan official YouTube channel पर। तो दोस्तों आज रहेगा प्रैक्टिस सेट वन, जो कि अति महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान के प्रश्न हैं जो आपके लिए लाए हैं। सेशन शुरू करने से पहले चैनल को SUBSCRIBE और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि फ्रेंड्स बहुत मेहनत लगती है एक एक क्वेश्चन आपके लिए इकट्ठा करने पे, जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट्स होते हैं। उन क्वेश्चन को चुन के लाना पड़ता है। और, और हंड्रेड में आपको कितने क्वेश्चंस आते हैं ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं फ्रेंड्स, और चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर करें।
तो फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन नंबर वन लेते हैं, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो यह निकलता है अरुणाचल प्रदेश में। सेकंड लेते हैं, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो किस राज्य का है? असम राज्य का। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो था विलियम बेंटिक। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो ये हुई थी बोध गया में। नेक्स्ट लेते हैं, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो की थी स्वामी विवेकानंद ने। नेक्स्ट लेते हैं, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो दक्षिण दक्षिण किनारा कौन सा है? कन्याकुमारी का। जैसे उत, हमारे उत्तर का है जम्मू कश्मीर है उत्तर में, तो दक्षिण में है कन्याकुमारी। नेक्स्ट लेते हैं, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो होता है मधुमेह में, ओके, डायबिटीज़ में। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी मिलता है। सबसे ज़्यादा विटामिन जो होता है खट्टे फलों में पाया जाता है और आंवले में जो है सबसे ज़्यादा विटामिन होता है। नेक्स्ट लेते हैं, कागज़ का आविष्कार किस देश में हुआ? तो ये हुआ चाइना में। गौतम बुद्ध का बचपन का क्या नाम था? सिद्धार्थ नाम था उनका, गौतम बुद्ध का। रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से होती है। गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य है? तो गिद्दा और भंगड़ा जो होता है वो पंजाब राज्य के लोक नृत्य हैं। नेक्स्ट लेते हैं, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो थी रजिया सुल्तान। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? तो दिया था भगत सिंह ने दिया था। ओके, मछली किस किस सहायता से सांस लेती है? तो लेती है गलफड़ों की सहायता से, गिल्स की सहायता से लेती है सांस। भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो होता है राष्ट्रपति। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो यह तमिलनाडु राज्य का पोंगल। नेक्स्ट लेते हैं, टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया? जॉन लोगी बेयर्ड ने किया था। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? जॉन लोगी बेयर्ड ने। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? ये हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था, अमृतसर में हुआ था। पंजाब केसरी किस राज्य, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है लाल लाला लाजपत राय को पंजाब केसरी कहा जाता है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया? दिया था मंगल पांडे ने दिया था। ओके सर, नेक्स्ट लेते हैं, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो ये रहने वाले थे पुर्तगाल के। माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन थी? संतोष यादव। नेक्स्ट लेते हैं क्वेश्चन, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो उनका मूल नाम था मूल शंकर। मूल से हम याद रख सकते हैं मूल शंकर, स्वामी दयानंद का, सरस्वती जी का। नेक्स्ट लेते हैं, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो ये की थी फॉरवर्ड ब्लॉक की। सैंडर्स की हत्या किसने की थी? भगत सिंह ने की थी। भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजिनी नायडू जो थी भारत की पहली महिला राज्यपाल थी। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने, किसके द्वारा की गई थी? राजा राममोहन राय के द्वारा की गई थी। वेदों की ओर लौटों का नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने दिया था। नेक्स्ट लेते हैं, महाभारत के रचयिता कौन है? तो महर्षि वेदव्यास थे महाभारत के रचयिता। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? सुभाष चंद्र बोस को नेताजी कहा जाता है, सभी जानते हैं। दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? तो विजय घाट, विजय घाट है। लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी। सिख धर्म का संस्थापक किस गुरु को माना जाता है? गुरु नानक को, गुरु नानक जी को माना जाता है सिख धर्म का संस्थापक। हवा महल कहाँ स्थित है? तो है जयपुर में, राजस्थान में। वास्को डी गामा भारत कब आए? तो आए थे चौदह सौ अठानवे ईस्वी में भारत में आए थे और इन्होंने ही भारत की खोज की थी। नेक्स्ट लेते हैं, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी रामकृष्ण मिशन की स्थापना। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? चाणक्य कौटिल्य ने लिखी थी अर्थशास्त्र नामक पुस्तक। संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे हमारे संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष। नेक्स्ट लेते हैं, विश्व रेड क्रॉस दिवस किस दिन, किस ता, किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आठ मई को। आठ मई को रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो आठ मार्च को मनाया जाता है। ओणम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? केरल का। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो आपने याद रखना है शुक्र सबसे चमकीला है। जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? लाल बहादुर शास्त्री ने। नेक्स्ट देखते हैं, संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन हैं? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। जो डॉक्टर भीमराव जी अंबेडकर थे वो संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट लेते हैं, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा शहर प्रसिद्ध है? जापान। जापान कंट्री जो सूर्योदय के नाम से, देश के नाम से प्रसिद्ध है। सबसे पहले सूर्य वहाँ पे जो है उदय होता है। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? वो है गोवा। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? वंदे मातरम। ओके जी, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, भारत का राष्ट्रीय गान किसने लिखा? रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। भारत के राष्ट्रीय झंडे की लंबाई और चौड़ाई के अनुपात कितना होता है? ये होता है तीन अनुपात दो।
भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? हॉकी। हॉकी जो राष्ट्रीय खेल है। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो है कमल। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत का राष्ट्रीय पेड़ कौन सा है? बरगद। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? आम। अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी थी? चाणक्य कौटिल्य जी ने लिखी थी। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? गंग, गंगा डॉल्फिन है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? राष्ट्रीय पक्षी है मोर। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? राष्ट्रीय पशु है बाघ। भारत का राष्ट्रीय गीत किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था राष्ट्रीय गीत। एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो ये किया था रोंटजन, रोंटजन ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो यह है हीरा। नेक्स्ट लेते हैं, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो किस ग्रंथि को कहता है? पीयूष ग्रंथि को जो है मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस भाग से है? यह है हार्ट से, हृदय से है। रेडियो एक्टिविता की खोज किसने की थी? तो की थी हेनरी बेकरल ने। राष्ट्रगान गाने की अवधि कितनी है? यह है 52 सेकंड, बवंजा सेकंड है। हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? यह है शत संबंध, शत संबंध है हमारा राष्ट्रीय पंचांग। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? ये कहा था नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने कहा था। किस धातु का प्रयोग मानव द्वारा सबसे पहले किया गया था? तो ये किया गया था तांबा का। सबसे पहले मानव का इसी का प्रयोग करते थे, तांबा का। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? ये थी श्रीमती सुचेता कृपलानी जी, भारत की पहली जो है महिला मुख्यमंत्री थी। प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? ये थे राकेश शर्मा जी थे, उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में बने थे। ये थे स्क्वाड्रन लीडर थे ये राकेश शर्मा जी। आगे, भारत में रेल का प्रारंभ किस किस सन में हुआ था? ये हुआ था अठारह सौ तिरपन ईस्वी में जो है रेल का प्रारंभ हुआ था। भारत की पहली बार मेट्रो रेल, मेट्रो रेल सेवा किस नगर ने आरंभ की गई? ये हुई थी कोलकाता में। मेट्रो रेल सेवा जो है कोलकाता से आरंभ की गई थी। भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली? ये चली थी बम्बई से थाने तक। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट लेते हैं, दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? ये है राजघाट। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? गैलीलियो ने किया था। नेक्स्ट लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र संघ की यूएनओ की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? न्यूयॉर्क में है। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? तो ये थे त्रिगवेली थे। इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने देश के सदस्य हैं? 193 हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य होते हैं? इसके कितने होते हैं? फिफ्टीन, फिफ्टीन होते हैं इसके देश सदस्य। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश स्थायी सदस्य हैं? तो कितने हैं? फाइव इसके स्थायी सदस्य हैं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पर स्थित है? इसका द हेग हॉलैंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? तो ये थे हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी। संयुक्त राष्ट्र संघ का एक सौ तिरानवा सदस्य कौन सा देश बना था? ये बना था दक्षिणी सूडान, जो है लास्ट में एक सौ एक सौ तिरानवे सदस्य वो बना था यूएनओ का। नेक्स्ट लेते हैं, जो दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? ये बनी थी उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में। संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? दो वर्ष के लिए चुने जाते हैं। किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? यह है विटामिन के की कमी से। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया है? अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तरतालीस। ठीक है जी। ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? तो ये होता है चार वर्षों बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है दस दिसंबर को। हरियाणा की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? यह है मुर्रा। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? यह चाइना, चीन की जो है सर्वाधिक देशों के साथ लगती है। भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? यह है थार। काजीरंगा राष्ट्रीय अभयारण्य किस राज्य में है? यह आसाम में। पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? पश्चिम से पूर्व की ओर ये घूमती है। उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? यह शिप्रा, शिप्रा के किनारे जो है उज्जैन नगर जो है बसा है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाया जाता है? ये पाई जाती है मीथेन गैस पाई जाती है। तुलसीदास के रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई है? ये लिखी गई है अवधी बोली में। तो ये थे फ्रेंड्स टॉप हंड्रेड generalknowledge के क्वेश्चंस। अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए और इस टाइप के जीके के क्वेश्चंस लाऊं और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट हो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए लाएँ, तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करें ताकि मैं और वीडियो भी ला सकूं। इससे पहले भी मैंने प्रेपोजिशंस के ऊपर और अन्य वीडियो लाए हैं, तो आप उनको भी देख सकते हैं, रीड कर सकते हैं। जनरल साइंस के वीडियो लगाए लाए हैं मैंने, तो उसको भी आप रीड करें और अपने एग्ज़ाम की अच्छी तैयारी करें।